हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब स्वागत करता हूं आपका रिवाइब कोडिंग में और यह है हमारी एक ब्रैंड न्यू सिरीज और क्विक राइट बहुत सारे बंदे हैं जो कुई करने बारे में देखें क्या चीज ठीक है और उसके बद हम अपना जो बेसिक सेट अप धीक है वो बेसिक सेट अप करेंगे और फिर finally हम अपना folder structure सम्झेंगे कि है quick में जो folder structure है वो कैसा है कहां क्या होता ठीक है और finally हम अपना एक basic सा hello world component बनाएंगे ठीक है great तो चलो quick में शुरू करने से पहले तो हम सब quick की documentation पर आउगे ठीक है तो अगर मैं आपको सबसे इनिशली दिखाऊ ठीक है तो जैसे आपको लोड करोगी ठीक है तो जो आपको सबसे पहला वह है यहां मिलेगा ठीक है वो क्या लेका भाई npm create quick at the rate latest ठीक है पहला तो यह इसको copy कर लेते हैं ठीक है और अपने folder में चले जाते हैं जब हम इससे करेंगे है ना जब इसको install करेंगे तो यह थोड़ा तो टाइम लेगा है ठीक है तो basically क्या हम यह कर रहे है हम basically एक quick कर नया application बना रहे ठीक है तो उसके लिए command यार npm create quick at the rate latest याद करने के जरूद नहीं है सिधा quick की website पर जाना है शुरू कर देगा ठीक है quick application शुरू कर देगा यहां आप डिसाइड कर लोगे भाई पूछ रहा है कि आपके application नाम क्या होगा तो इसने को option देख भाई quick app तो मैंने बोला चलो यह ठीक है quick app भी जाने दो अब बोलाएक यह जो basic जो quick city है कि आप उसकी features को उसकी routing को लेना चा करना चाहते हैं आप initially ignite करना चाहते हैं मतलब आप initialize करना चाहते हैं कि अपनी git repository को हमें करना चाहते है ठीक है और फिर फाइनली जब आप सारी चीज़ एंटर कर दो तो यह अपना बाकी dependency को इंस्टॉल करने का काम शुरू कर देगा ठीक है तब तक हम आ जाते हैं यहां इ एक निया तरीके का framework and deliver the instant loading of the web application of any size of complexity your site and the app would with about 1KB of JavaScript ठीक है अब कहा कहा यह गया है कि यार जिस तरीक से जो बाकी applications होते हैं ठीक है तो बाकी application क्या करते हैं कि hydration के प्रिंसिपल को यूज करते हैं ठीक है इवन दो अगर हमारा server side rendering होती है ठीक मतलब मैं भारी भारी थोड़ी words बोलना हो सकता है कि अगर आप बिल्कुल नहीं हो तो नहीं आप को समझ में आया होगा कि मैं server side rendering क्या है मैं जावस्क्रिप्ट की वारे हैं क्या बात कर रहा हूं ठीक है तो चलो simple करते हैं ठीक है तो मतलब मैं इस पे क्लिक करूंगा तो क्या होना चाहिए ठीक है या फिर मेरे को कुछ यहां चीज है उसको यहां से ड्रैक करके यहां लेकिया होगा तो कैसी आएगी ठीक है तो वह सारी चीजे functionality आ गई और दूसरी तरफ को होता है यह जो आपको सामने दिख रहा है ठीक तो यह तीन में पार्ट होते हैं तो basically क्या होता है कि सबसे पहले तो यार जो server side rendering में होता है यह कि जो page का धाचा है मतलब आपकी हडियो का मानलो जो आपका जो आपका शरीर है तो आपके शरीर में main चीज क्या है हडियो का धाचा ठीक है जिसकी basis में आपका शरीर बना ठीक है hydration में क्या होता है कि आप वो मिलने के बाद server side से को इसमें functionality add करने के लिए जितनी भी जावा स्किप्ट होती है ठीक है तो वो back end में load हो रही होती है ठीक है अब उसके load होने के बाद हमारी पूरी जो website है वो इंदम से functional हो जाती है ठीक है तो इस तरी किसे ज्यादा त है कि यार अगर आप quick में application मना होगे ठीक है तो आपकी बड़ी से बड़ी complex और complex क्योंना website हो ठीक है उसको load करने के लिए initial load करने के लिए मतलब सिर्फ और सिर्फ एक kv की लगबग size का JavaScript चाहिए ठीक है तो अगर आज के इतने जब हमारा internet speed हो चुक है ठीक है तो एक kv download करन चुटकी वह जाता है लोड हो जाती है ठीक है तो मतलब initial जो पेंट टाइम है ठीक है उनका बहुत कम होता है तो इसकी वैसे SU में वह काफी अच्छे से rank कर सकते है ठीक अब इसका मतलब यह नहीं है कि air quick में बना होगे तो rank की कर जाएगी ठीक है मन बहुत साई चीज़ भी resumability वाले concept पर जाओगे ठीक है और इस पर क्लिक करोगे तो यार इसमें अलग इसका documentation है कि ठीक है यार resumability और hydration क्या है यह किस तरीक से दूसरे से अलग है हमने कोना से features अपने में add किया है से realization किस तरीक से add किया है ठीक है तो यह सारी चीज़े अब भी हम discuss नहीं करने वाले ठीक है मैं थोड़ा से इसको zoom कर देता हूं ताकि आपको भी यह देखे ठीक है तो इसको पहले zoom कर लेते थोड़ा सा और थोड़ा सा राइट तो चलो अभी आपको यहां देख रहा है कि यार यह मेरा application create हो चुका है ठीक है और यहां मेरे पस command भी आगई है कि यार अगर आ इसके अंतर हम जाएंगे है quick.dash के अंदर enter करेंगे ठीक है और फिर finally अगर में को इस quick की application को run करना है तो में को क्या command use करने पड़ेगी npm start ठीक है मगर हम basic लिए क्या करेंगे हम लिखेंगे code code ठीक है और फिर देंगे space sorry code और space और एक dot ठीक है इससे क्या है हमारे vs code editor में मे start ठीक है और जैसे आप इसका एंटर करोगे तो आपका जो application है वो run हो जाएगा ठीक है और कौन से port पे यहां port 5172 पे by default इसने यह हमारा application क्विक का load कर दिया ठीक है अब आप देखोगी यह basically यह मैंने नहीं बना है यह वस बना हुआ है ठीक है तो इस तरी एक तरीक एक तर finally यह जो हो रहा है इसको होने दो ठीक है मनलब इसको बटा देते हैं फिनाल के लिए और यहां हम थोड़ा सा file structure पर आजाते हैं यह जो आपको file structure है ठीक तो समझना पड़ेगा न क्योंकि हमें quick सीखना है ठीक है तो quick सीखना है तो इसमें सबसे पहले तो आता है file structure कहां क्या चीज़ पढ़ी हुई है ठीक है तो simple है यार ज्यादा कुछ नहीं है जितनी भी हमारी सबसे बहलता है package.json हमारा सबसे main file होता है जिसको समझना ज़रूरी है ठीक है तो package.json में कर आप देखोगे तो यहां दा को दुनिया बर के script है ठीक है अभी script क्या करती है मेरे को मैं म इकट्यर में discuss करेंगे कि हल एक चीज़ क्या है ठीक है तो यहां जो आपको तीन commands है ठीक है जो बहुत ज़रूरी है आपको समझने के लिए ठीक है वह क्या है यह पहला तो Dev is there यह जो कि आपके इसको application को run कर रहा है ठीक है तो आप इसको डेफ का use कर सकते हो ठीक है और जो यहां देखो यह जैसे आप start command को run करते हो जो अपकी हमने किया यह क्या करता है वो क्या करता है इस वाली उपन डाइस दाश मौड से खिर होंगे और इसको open कर देना है और इस तरह की से आपको open करना है कि वह हमेशा ही जैसे बिल्ड बनाने के लिए आप इस command का use करोगे मतलब npm run build का ठीक है और अगर आपको preview देखना है तो आप npm run preview का use करोगे ठीक है तो यह basic commands होगी इसके लावा जो बाकी सारे commands अभी उसको हम नहीं देख रहे हैं ठीक है उसको हम as it is बाद में देखेंगे तो package.json हमारी वो file होत मतलब जो हमारे application में जितने भी packages use हो रहे हैं तो सारे के सारे packages मतलब npm packages की list आपको यह मिल जाती है प्लस यहां जो आपको बगर में मिलता है वह था सारा version ठीक है की package का कौन सा version ठीक है great चलो तो यहार पहला तो main important आपकी file होगे package.json जिसमें के अंदर आपको सारी dependency मिल जा ठीक है तो इसका मतलब यहां जो extension यूज हो रहा है मतलब यहां by default type script हो रहा है ठीक है तो आपको थोड़ा बहुत type script भी पता होना चाहिए चलो नहीं होगा तो मैं बता ही दूँगा ठीक है चलो अभी फिर यहां आपने देख लिया यहां package.json है अब इसके बाद हमारी जो main और दो हमारी directory बच जाती है ठीक है तो पहला होता है public ठीक है तो public में basically क्या है जो भी हम ऐसी file रखना चाहते है ठीक है मतलब जो हम publicly available करना चाहते है कि कोई भी उसको access कर सके ठीक है मतलब कोई restriction नहीं देना है कहीं से भी कोई भी access कर सकता है तो यार वो सारी file समया यह manifest जो जेसन नाम का फिर यहां इमेज है और फिर रोबोट.txt है ठीक है रोबोट.txt यूज़ो था SEO में तो मैं इसको बाद में बताऊंगा ठीक तो जितनी भी आप public static file रखना चाहते हो जो कि आप चाहते हो कि यह जिसका access आराम से सबको हो तो वो आप public file के अंदर रख होगे तो दो sections है पहले तो components है यार और दूसरा है routes ठीक है तो routes यह हमारे लिए बहुत जाद है important है मगर routes से भी पहले हम छोड़ा सा discuss कर लेते हैं जो हमारी main file है ठीक है तो यह जो हमारी आपको root.txt दिख रही है root.txt यह हमारी वो root file है जहां से हमारे entry point है ठीक है तो यही ह आप यहां public में चले जाओ चलो गोली मारोज को ठीक है पहले आज मस्ते अब यह हमारा वो enter point है ठीक है इसका मतलब यहां हमने header describe किया है यह हमारा head section है ठीक है और यह जो हमारा folder structure थोड़ा बहुत समझे और अपने पहले application बना है ठीक है तो यहां routes वो जगह है ठीक है जहां कि आपको अपनी पूरी की पूरी application का file based structure file based routing आप create करते हो ठीक है तो इसलिए इसका नाम routes रखा है ठीक है इसका मतलब क्या है जितनी भी यहां फाइले बन रही है मतलब अगर यहां लिखू demo demo और उसके बाद क्या यार उसके बाद flower है राइट हम slash करते है फ-l-o-w-r flower ठीक है तो बस इतना ही और इसके बाद हमारा index है ठीक है अगर मैं इसको enter करो तो मैं एक file खुलनी चाहिए ठीक है enter करते है और यहां देखो यहां एक file खुल गई है ना तो यह basically file क मैं इसके size को बड़ा कर सकता हूं कम कर सकता हूं आया देखने में तो आप इच्छा लग रहा ठीक है तो यह basically कहां से बन लिए index.js से बन लिए ठीक है तो इस तरीक से यहां file-based routing काम करती है उसके बारे हम बाद में बात करेंगे ठीक है फिलाल आपने यहां देख लिए कि यह वो जगह है component जो कि हमारे routes बनाने के लिए काम करती है मतलब जैसे जैसे हम फाइल का structure रखेंगे उस तरीक से routes बनते जाएंगे ठीक है मतलब path बनते जाएंगे और यह हमारा main point होगे ठीक है कि अपने जो भी path बनाना को हम routes के अंदर जागे बनाएंगे और यहां अगर आप देखो तो components ठीक है तो components मतलब क्या है मान लो कि ऐसे बहुत सारी चीज़े हैं कि आप अपने application को for example अगर डबे दिख रहे हैं तो यहां एक डबा दूसरा डबा दीसरा डबा तो बहुत सारी डब्बे है ठीक है तो इन डब्बों को अब अलग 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 components में यूज करना चाहता हूं different different pages पर यूज करना चाहता हूं तो वह सारे चीज़े मैं basically component folder के अंदर बनाओंगा ठीक है तो चलो अभी के लिए यार मेरे कोई component folder में नहीं चाहिए ठीक है और मेरे कोई routes के अंदर भी जितनी भी extra files है हम उन सब को डाल लेते हैं for example हम demo भी delete कर दिया ठीक है और उसके बाद हम अपना index बचा ठीक है तो index basically क्या है index वही folder है जहां हम पहले थे ठीक है अब इस index के अंदर आते हैं और आप देखोगे तो यहां से जो भी आपको दिख रहा है quick quick जो भी है ठीक है तो यह सारा का सारा basically आपको इस file की वज़े से दिख रह बोल्ट की कि है रहा है अब आपने सारी चीज हटा तो डी मगर यह और यह नीछे मंदब रहर कहा हैrell है तो बाद में देख लेंगे कहां से आ रहें मगर आप यहां देखऊ यह john här डूसरा section गुआ है ठीका तेश्वंट संक्षियन देख रहे होंगे पहला तो सक्षिन दिख रहे होंगे की आद यहां यहांसे हमारे यह वाली चीजट हो रही है मतलब यह मेरा कमपोनेंट का स्क्षर या हो रही है और दूसरी चीज़ है जो राइए हो हो रही है यह डॉकुमेंट है ठीग है दोखमेंट गया इया हम्मारे बेसिकली जो भी हम अपना हैंक अपना हैंD successfully एक body section होता है तो यह जो हमारे section आपको देख रहा है यह screen पर ठीक है मेरा body section है heading section गया है heading section है यह पीछे वाला section है इदर देखाएं इस पैक्षिन के अंदर तो यह वाला जो आप देख रहे हो यह जो मेरा section है HTML head ठीक है तो इस head के अंदर हमारे सरे meta tags होते है टाइटल के बारे में जो मैंटा डिस्क्रिप्शन होते हैं ठीक है या फिर जब अगर आप कहीं भी इमेज शेयर कर रहे हो ठीक तो ओजी मतलब जो भी आपके इमेज़ टाइग है या फिर जो शुशिल मीडिया पर जब आप शेयर करोगे तो वहां क्या दिखना चाहिए क्य क्या टाइटल होना चाहिए क्या डिस्क्रिप्शन होना चाहिए ठीक है ट्विटर पर शेयर करोगे तो क्या टाइटल का डिस्क्रिप्शन जनल शेयर करोगे तो क्या और जो आपको यहां दिख रहा है ठीक है यह मनला फॉर एक्जांपल में यहां हूँ ठीक है तो यहां जो को पीज में जो आपको सबसे उपर दिख रहा हूँ था डिस्क्रिप्शन या छोटे से में लिखा हुआ ठीक है या फिर जब को यह दिख रहा है महeu हुआ ठीक है तो इस तरीके से हम यहाँ हमनी जाने वाला ठीक हो सबसे पहले कंपोनेंट बनाने के लिए मैं दर जाता हूं और आउंड के अंदर मैं Ebola भूडर बना लाएते हैं सबसे बलब हो ठीड है तो यहां मिलाते हैं लो नाम से फोल्डर एच्चीडबल लू ठीक है और इस हैलो के अंदर मैं एक फाइल बनाओं ठीक है और इस फाइल का मैं नाम रखुँंगा इंडेक्स.js नहीं इंडेक्स.tsx ठीक है अब इसी के लिए हमें अपना है अपना अप और यह वारा component नहीं यह वारा component जिसके साथ डॉलर का साइन है ठीक है तो मैंने components को import कर लिया और उसके बाद फिर basically मैं लिखता हूं इसी components को कॉपी करके paste करता हूं और फिर finally मैं फंक्शन बनाता हूं ठीक है तो यह मेरा function होगया और यह मैं arrow function होगा और arrow function के अंदर हम जाएंगे यहां कुछ return करेंगे तो मैं लिखता हूं return और यहां मैं h1 tag ले लेता हूं ठीक है और h1 tag के अंदर मैं return करता हूं hello world ठीक है तो अब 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 देखो होगे तो यहां मेरा component तो बन गया ठीक है बट अभी क्या है कि अगर मैं अभी जाके इस route पर गया मतलब for example यहां मैं अगर slash करूं और मैं लिखूं hello ठीक है तो आपको यहां कुछ भी नहीं मिलेगा मतलब no not found को हटाने के लिए basically मैं को क्या करना पड़ेगा अगर मैं चाहता हूं कि hello world मैं को दिखे तो मुझे यहां लिखना पड़ेगा मैंने component बना लिए for sure ठीक है बट मैं को इसको export करना पड़ेगा यहां से तो मैं लिखा यह एक और फिर मैं लिखूंगा default भाई कि by default basically इस component को ऐसे export कर दो जब भी कोई इस page को call करे तो अगर आप अब यहां आओगे और मैं इसको enter करूं हेलो को sorry जादा ही enter कर दिया मैंने राइट तो आप देखो यारी यही हेलो वर्ड है अगया अगर यकीन नहीं होता है मैं इसको क्लिक करता हूं दुबारा आपको लेकर जाता हूं देखो यहां प्रिंट हो रहा है ठीक है तो अब तो यह यह देख लिए कि हम अपना सब अंदर गया है और फिर हमने slash hello करके यह अपना component बनाया ठीक है तो इसके आगे वाने वीडियो में और हम थोड़ी यह